So hey guys, hello, welcome back to another live trading and learning video. <coughs> देखिए यार, सेकेंड हाफ का मार्केट है, मतलब आज का दिन उतना खास तो मेरे लिए रहा नहीं है, धनतेरस का दिन है, आज ही के दिन मुझे लॉस मिल चुका है। बट एनीवेज देखिए, कोई भी दिन प्रॉफिट लॉस तो होना ही है, तो it's a part of game. अब देखते हैं इस ट्रेड में क्या होता है। मुझे ऐसा लग रहा है थ्री पी एम मूव कहीं ना कहीं ऊपर साइड शूट होने वाला है, एंड कम से कम यहाँ से मैं नहीं तो नहीं हंड्रेड पॉइंट्स का तो टारगेट रखा ही हुआ है। बट let's see क्या होता है, क्योंकि अभी पाँच मिनट और बाकी है, ठीक है, थ्री पी एम मूव के लिए। हो सकता है आज मतलब ये नीचे आ जाए और मेरा बड़ा लॉस हो जाए। सो, देखिए, आप लोग ये मत सोचिएगा कि मेरा लॉस हो गया दिवाली के दिन तो बस क्या होगा इसके बाद, मतलब नेक्स्ट ईयर लॉस ही होने वाला है, ऐसा कुछ नहीं है, ये सिर्फ मिथ है। सो, आप एक one of the trading day के तरह ट्रीट करिए, क्योंकि muhurat trading डे भी है आ, मेरे ख्याल से बारह तारीख को, तो बारह तारीख को छः बजे से करेंगे ट्रेड। आ, मैं आऊँगा, ट्राई करूँगा आपके साथ लाइव आने का। बट देखिए, अब वही है, आपका कन्विक्शन मैटर करता है। मेरे हिसाब से तो हमेशा हर दिवाली के टाइम पर जब जब लक्ष्मी पूजा होता है तब तब मार्केट ऊपर की डायरेक्शन में ही जाता है, gap up gap up gap up. So ये मेरा एक्सपेक्ट एक्सपेक्टेशन है, ठीक है। ऐसा हो सकता है कि आप लोग कुछ अलग सोचते हो, बट मुझे ऐसा लगता है मार्केट यहाँ से ऊपर ही जाने वाला है। क्योंकि देखिए क्या होता है ना, मार्केट के पीछे के आप साइकोलॉजी को समझने की कोशिश करिए। इन्वेस्टर्स लोग क्या सोचते हैं कि हम लोग ज़्यादा से ज़्यादा मतलब क्वांटिटी को ऐड ऐड ऑन करना चाहिए यहाँ पर, क्योंकि क्या होता है, ये एक फेस्टिवल के वक्त रिटेलर्स बहुत ज़्यादा एंट्री अपनी बनाते हैं स्टॉक्स वगैरह में। तो अभी चलो थ्री पी एम के बारे में बात करता हूँ, इसके बारे में मैं बता दूंगा muhurat trading डे के दिन। तो यहाँ पर किसी भी डायरेक्शन में मूव आ सकता है, ठीक है। सो हमारा मतलब काम क्या होना चाहिए, सबसे पहले तो टारगेट स्टॉप लॉस आपके फिक्स होना चाहिए। देखिए मेरे पास थर्टी क्वांटिटी है अभी, चाहे तो मैं सिक्सटी क्वांटिटीज ले सकता हूँ, बट क्या है ना, मैं ऑलरेडी अपनी देखिए ट्वेंटी सेवन हंड्रेड के आसपास में मेरा लॉस अभी चल रहा है, और यहाँ से अगर ये नीचे घूम के आएगा so it will be a huge loss, like like thirty five hundred से फोर थाउजेंड के बीच में भी लॉस जा सकता है, जो कि मेरा हाईएस्ट लॉस रहेगा इस पूरे मंथ में। uh, क्योंकि देखिए अब मैं थोड़ा सा बायस था आज के दिन, uh, आप लोगों ने भी फील किया होगा मार्केट कहीं ना कहीं रेंज बाउंड है, इलेवन के आसपास में इंडिया विक्स है। सो, मुझे ऐसा लगता है मार्केट रेंज बाउंड सिर्फ रिटेलर को ट्रैप करने के लिए मतलब हो रहा है। एट the and इसको जाना ऊपर साइड था। अब मैं जब ऊपर साइड के लिए ट्रेड पोजीशन में बैठा था तब मार्केट उसी वक्त मेरे अगेंस्ट में गया था। सो, मुझे ऐसा लगता है मार्केट को जाना ऊपर है तो हम लोग बैठे रहेंगे, ठीक है। आज बड़ा लॉस हो जाएगा तो आज लक्ष्मी पूजन के दिन ट्रेड नहीं करेंगे हम लोग। अगर ये मार्केट प्रॉफिट होता है ना तो मुझे ऐसा लगता है कहीं ना कहीं एक BTST पोजीशन भी हम बना सकते हैं। मतलब देखिए आज फ्राइडे हो गया, कल सैटरडे, सो देखिए संडे को जब मार्केट ओपन होगा तो मेरा व्यू थोड़ा सा गैप अप साइड में ही रहेगा। जिस हिसाब से आप डेली टाइम फ्रेम में भी कैंडल देखेंगे ना तो वो आपको समझ जाएगा कि फुल मार्केट बुलिश है, ठीक है। आप कुछ भी स्टॉक्स लीजिए, मार्केट ऊपर ही खुलना है। अब 360 के आसपास में जाएगा मार्केट, ठीक है। सो चलो जाने दो, ठीक है। हम लोग अपने पोजीशन को लेकर बैठे हुए 3 PM जो भी साइड में आएगा मूव देखेंगे। तब तक के लिए यार आप प्लीज़ सब्सक्राइब कर दे। चलिए देखिए 375 सब्सक्राइब, तो फाइनली 23 मिनट ऑलरेडी हो चुके हैं, 323 हो चुका है। एंड muhurat trading डे कब है मैं एक बार क्रॉस चेक कर लेता हूँ, ट्वेल्थ नवंबर को है, ठीक है। सो अभी तो देखिए मेरे फेवर में ही मार्केट जा रहा है। देखिए यार इसी को बोलते हैं एक्सपीरियंस, इसी को बोलते हैं कन्विक्शन। मैंने जो सोचा था मार्केट यहाँ से ऊपर जाने वाला है, गया ही ना मार्केट। देखिए छः बजे से रहेगा हमारा muhurat trading डे। सो एक बार डेली टाइम फ्रेम में भी कैंडल चेक कर लेता हूँ। एंड मैंने आपको जैसे कि वीडियोस में बताया था, देखिए लास्ट 15 मिनट्स कैंडल हमेशा आपको देखना है निफ्टी की, ठीक है। निफ्टी की लास्ट 15 मिनट कैंडल अगर डे हाई पर ब्रेक होती है, डे हाई पर क्लोज होती है और एक ग्रीन कैंडल के साथ क्लोज होती है, so will go in BTST call side position. तो अभी तो कुछ 77,541 रुपीज़ के आसपास में बचा हुआ है। सो देख रहा हूँ और क्वांटिटीज़ ऐड करना चाहिए या नहीं करना चाहिए, बट चलो देना तो चाहिए यार मार्केट ने मूव। और ठीक है, अब तो मैं एग्जिट नहीं करने वाला इस पोजीशन को मेरे ख्याल से। अगर यहीं पर माय गॉड थाउजेंड रुपीज़ का ही लॉस बचा हुआ है। देखिए ट्वेंटी सेवन हंड्रेड रुपीज़ का लॉस था, बोला था ना कि यार मार्केट, मुझे लग रहा है मार्केट यहाँ से ऊपर जाना चाहिए, and at the end market ने वही किया। सो इस इसके पीछे का लॉजिक रीज़न जो था मैंने आपको बताया नहीं अभी तक के, क्यों नहीं बताया, क्योंकि यार आपको समझना पड़ेगा at the end it's a game of experience. देखिए मुझे ऐसा लग रहा था मार्केट यहाँ से थ्री पी एम में ऊपर जाना चाहिए था, उसके पीछे की कोई स्ट्रेटेजी नहीं थी, ठीक है। आप लोग निफ्टी में क्रॉस चेक करेंगे, एक बार मैं निफ्टी का भी चार्ट दिखा दूंगा आपको, आ, मैं क्या सोच रहा था एट द मोमेंट. चलो थाउजेंड रुपीज़ का ही लॉस बचा हुआ है, फिफ्टीन हंड्रेड, सिक्सटीन हंड्रेड, चलो नाइन फिफ्टी रुपीज़ का लॉस बचा हुआ है, नाइन फोर्टी, नाइन सिक्सटी टू, ठीक है यार। अब क्या करेंगे देखिए <laughs> oh my god, let's see man, ninety three rupees का प्रॉफिट। और क्या बोल सकता हूँ मैं, मतलब देखिए हालांकि मेरी क्वांटिटी सिक्सटी रहनी चाहिए थी, यहाँ पर एट दी एंड मेरा प्रॉफिट सिक्स थाउजेंड प्लस रहना चाहिए था, बट रिस्क भी कोई चीज़ होती है। अब रिस्क लिमिट मैंने कम कर दिया था, मुझे बड़ा लॉस चाहिए नहीं था, ठीक है। निफ बैंक निफ्टी की डेली टाइम फ्रेम में कैंडल देख लीजिए आप, सो फाइनली चलो क्लोजिंग के आसपास में ही आ चुके हैं। मैंने पूरा मूड डिसाइड कर चुका हूँ कि मैं इसको BTST लेकर जाऊँगा। 12 बजे, बारह तारीख को हम लोग कट करेंगे इसको। एंड ठीक है, फिर ऐसा समझ लेते कि धनतेरस के दिन हमारा कुछ भी लॉस नहीं हुआ है। एंड एट द एंड हम लोग फिर 12 तारीख को अगर लॉस हुआ तो हुआ, आ, ले ली, ले लेंगे हम लोग loss, but at the end bullish signal है मार्केट में, तो मार्केट को एनी हाउ दिवाली के दिन ऊपर ही खुलना है। ये चीज़ मेरे एक्सपीरियंस के हिसाब से दो साल तीन साल के muhurat trading sessions के अकॉर्डिंग मार्केट को ऊपर ही खुलना चाहिए। अब लेट्स सी, देखते हैं। आप लोग यार सब्सक्राइब नहीं करते तो बुरा लगता है थोड़ा सा, मतलब मैं आपके लिए इतना इनिशिएटिव लेता हूँ, तो एक सब्सक्राइब कर दीजिए बस, मुझे अच्छा लगेगा। एंड दिल से बताइए यार, आ, मैंने स्ट्रेटेजी जो बताया है 15 मिनट, लास्ट 15 मिनट कैंडल में क्या हो, हो सकता है, तो उसको भी देख लीजिएगा एक बार, वीडियो हो गई यूट्यूब पर। एंड uh, आपको अब मेन टॉपिक muhurat trading strategy बताता हूँ। देखिए muhurat trading के वक्त ना क्या होता है, मार्केट साइडवेज हो जाता है। मेरे अकॉर्डिंग मार्केट साइडवेज होता है, आप कुछ भी पोजीशन लेंगे बाइंग में, ऑप्शन बाइंग में लॉस ही होना है, क्योंकि क्या होता है ना, मार्केट में लिक्विडिटी होती नहीं है। अब मार्केट में लिक्विडिटी है नहीं तो ऑप्शंस में प्रॉफिट होगा कैसा, क्योंकि ऑप्शंस चलते ही लिक्विडिटी के वजह से, वॉल्यूम के वजह से। सो वो थोड़ा सा अलग पार्ट हो जाता है जब मैं अपना पूरा मतलब एक वीडियो बनाऊंगा कि ये सब वॉल्यूम वगैरह कैसे देखते हैं। तो आपको बस इतना ही ध्यान में रखना है, ठीक है, अभी एंड में कि एट द एंड आपको trading में ऑप्शंस trading नहीं करना है muhurat trading के दिन। BTST position well and good, but stocks में काम करिएगा, हार्डली हंड्रेड रुपीज़ टू हंड्रेड रुपीज़ का प्रॉफिट लॉस के लिए खेलिएगा, क्योंकि muhurat trading डे आपका मतलब एक दिवाली का दिन है यार, उसके दिन बड़ा लॉस लेकर बड़ा प्रॉफिट बनाकर आपका मोटिव नहीं होना चाहिए। बस एक कुछ तो भी एक टोकन टोकन ऑफ अमाउंट आप लोग बस मार्केट को दीजिए या मार्केट से लीजिए, हंड्रेड रुपीज़ टू हंड्रेड रुपीज़, क्योंकि मैं ऐसे ही करता हूँ, क्योंकि इनिशियल डेज में मैं लॉस भी करता था trading के वक्त दिवाली के दिन। सो ठीक है, आप लोग इस चीज़ों से बचिए, ठीक है। यही मैं एक्सपेक्ट करता हूँ कि आपको वीडियो से कुछ तो समझ आया होगा यार। एंड muhurat trading डे के दिन हम लोग एक्सपेक्ट कर रहे हैं कि सी साइड में गैप अप ओपन होना चाहिए। अगर गैप डाउन ओपन होता है मैं तब भी वीडियो डालूंगा, कितना लॉस होता है कितना प्रॉफिट होता है पूरा आपके लिए मैं बताऊंगा। And at the end video अच्छा लगा हो तो प्लीज़ लाइक करिएगा, शेयर करिएगा एंड सब्सक्राइब करिएगा Trading Jack को। 375 सब्सक्राइबर्स है, लेट्स गो 500 सब्सक्राइबर्स हमको जल्दी क्रॉस करना है। तब तक के लिए गुड बाय।